हेलो फ्रेंड्स मीनूस रेसिपी में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे अरहर दाल फ्राई यह धावा एस्टाइल दाल फ्राई है यह बहुत टेस्टी लगता है और बनाना उतना ही आसान है तो अचले देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं और अगर आपको मेरा यह वीडिय अधर दाल फ्राई धावा स्टाइल अरहर दाल और तूवर दाल फ्राई करने के लिए यह मैंने एक कटोरी तूवर दाल को थोड़ा सा नमक और हल्दी डाल के कूकड में दो सीटी लगने तक पका लिया है यह बहुत अच्छे से पक गया है यह देखिये तो अब हम इसका लगाएंगे तरका के लिए एक टमाटर एक प्याज थोड़ा सा लहसन क्रस्किया हुआ थोड़ा सा अध्रक क्रस्किया हुआ एक हड़ी मिर्ची मिर्ची जो आप अपनी साबसे कम जादा कर सकते हैं और एक चौथाई जीर चलिए हम फ्राई करते हैं इसे यहां पर मैंने कराही लेनी है इसमें हम डाल देंगे सरसोगा तेल को खूब अच्छे से गर्म होने देते हैं तेल से गर्म हो जाए तब हम इसमें डाल देंगे जीरा हाडी मेर्ची लहसन और अध्रक इसमें ठोल देंगे अब इसमें डाल देते हैं प्याद इसमें पत्ले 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 प्रोमी कटेवें यही पे हम डाल देंगे आदर चमच हींगे इसे की डाल की डाल पचने में आसानी होती है गयत बहुर्ट बहुत बहुत है और इसलिए इसलिए अच्छा आजाता है लिए प्याज्ञों में हलका सा ट्रास्टरेंट थोन होने तक जून लेना है लालो गया है अब उत्ति हैं इसमें ढाल देता है तो मात्र तो की युझे? हम डाल देगे आज़ा चिपातमीश जहनय पॉडर और पॉडर अज़ा चिपातमीश लाल मीश पॉडर और गरम मसाला पॉडर हलदी और नमस हमने पहले यह डाल को वालम में ही डाल लखा थे हम नहीं करेंगे यहां अब हम इसे अच्छे से ढूल लेते हैं टमाटे को हल्का सा गलाना बहुत ज्यादा हमें नहीं गलाना है छोड़ना नहीं है मसाले को नहीं तो मसाले जल जाएंगे तो कंटिन्यू चलाते हुए इसे ढूलने टमाटे भून गएंगे अब हम इसे ढूल देते हैं हादा दूने और इसे अच्छे मिस्का देते हैं यह मसाले तियार हो गए अब जो हमने डाल को उबाल के रखा है वो डाल देंगे इसमें अच्छे से मिस्कर देंगे और बस डाल में सिर्फ उबालाने तक हम इसे पकाना है कि डाल तो हमारा पका हुए सिर्फ एक उबाला है जिससे की डाल और मसाले सब अच्छे से मिक्स हो जाए तो इसे मुबलने देते हैं खौलने देते हैं डाल जो है वो खौलने लगा है अब हम गैस को बंद कर देते हैं और इस डाल को एक बाल में ट्रांसफर कर लेते हैं और अब हम तरके की तियारी करते हैं तो तरका लगाने के लिए यह मैंने तरका पैन ले लिया है और इसमें हम डाल देंगे घी घी आप एक चमच ले ले घी को पिघलने देते हैं घी जब पिघल जा अगर्म हो जा तो मुझे एक चमक जीरा घेस को कम कर देदें जीरा भी है उसरे देंगे मिर्ची दो लाल मिर्ची मेंने लिए और इसे हम बावल में मैंने तरका डाल लखा है उस पर हमें डाल लेना है यह धाबा स्टाइल अधर की दाल फ्राइबन के त्यार हो गई है आप इसे एक बार जरूर ट्राइब करें और मुझे बताएं कि आपको यह रेस्पी कैसी लगी